Saheb Kashiram का जन्म 15 march 1934 को हुआ था। उन्होंने भारत में पारंपरिक उच्च जाति के प्रभुत्व वाली राजनीतिक व्यवस्था को चुनौती दी। Kashiram अपने क्रांतिकारी भाषणों से विभिन्न क्षेत्रों के लोगों से जुड़ने की क्षमता के लिए जाने जाने लगे थे। Saheb Kashiram एक करिश्माई नेता थे और उन्होंने सामाजिक न्याय और समानता के अपने संदेशों से लाखों लोगों को प्रेरित किया। उनका उद्देश्य बहुजन S C S T O B C में राजनीतिक ताकत का निर्माण करना था, जिसमें काफ़ी हद तक सफल भी हुए। वे भूमि सुधार के लिए गहराई से प्रतिबद्ध थे और भारत में भूमिहीन और हाशिए पर रहने वाले समुदायों के लिए भूमि अधिकारों को सुरक्षित करने के लिए काम करते रहे। Kashiram साहब दलितों, आदिवासियों, पिछड़ों एवं अन्य सामाजिक रूप से वंचित समुदायों के लिए शैक्षणिक संस्थानों, सरकारी नौकरियों में सीटों के आरक्षण के प्रबल समर्थक थे, जिनके लिए उनका एक नारा भी काफ़ी प्रसिद्ध रहा, जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी। साहब एक लेखक भी थे और उन्होंने सामाजिक न्याय और बहुजन सशक्तिकरण के विषय पर कई किताबें लिखी, जिनमें मुख्य द चमचा एज शामिल है। 9 अक्टूबर 2006 को Saheb Kashiram जी का निधन हो गया था। Saheb Kashiram के परिनिर्वाण से बहुजन समाज को बड़ी क्षति हुई। हालांकि उनकी विरासत और पार्टी के काम भारत में सामाजिक न्याय, समानता की जारी लड़ाई के माध्यम से जीवित है।